नमस्कार, BSc 1st year की Botany की ऑनलाइन क्लासेज में एक बार फिर से स्वागत है। पिछले वीडियो के अंदर हमने Pythium के, अ, सिस्टमेटिक पोजीशंस, उसके वेजिटेटिव कैरेक्टर्स, इसके अलावा उसके अंदर अपन ने रोग लक्षण के बारे में पढ़ा था और इसके अलावा जो संक्रमण पाथ हैं उसके बारे में पढ़ा था और अदर देन, अ, रिप्रोडक्शन के अंदर अपन ने Asexual Reproduction की शुरुआत की थी। तो Pythium के अंदर जो Asexual Reproduction है वो बीजाणुओं के द्वारा होता है और ये बीजाणु द्विकशाभिक और चल बीजाणु होते हैं और, अ, जो Asexual Reproduction है वो अनुकूल परिस्थितियों में होता है और इन चल बीजाणुओं का निर्माण है जो चल बीजाणु दानी में होता है। अब, अ, Pythium की एक स्पेशलिटी है कि जो, अ, इनके अंदर जो अलैंगिक जनन होता है वो जूस्पोर के द्वारा भी होता है और कोनिडिया के द्वारा होता है। जूस्पोर के द्वारा कब होता है? जब, अ, इनके लिए फेवरेबल कंडीशन में ह्यूमिडिटी ज़्यादा पाई जाती है, यानी कि आर्द्र स्थिति में है जो, अ, ज-, अ, जूस्पोरेंजियम का फॉर्मेशन होगा। अगर ड्राई कंडीशन है तो इसके अंदर कोनिडियोस्पोरेंजियम या कोनिडियम का निर्माण होगा। तो अपन शुरुआत करते हैं, अ, Pythium के अंदर बीजाणुधानी का निर्माण या फॉर्मेशन ऑफ स्पोरेंजियम। तो Pythium के अंदर बीजाणुधानी का निर्माण है जो बीजाणुधानी धर या स्पोरेंजियोफोर के शीर्ष पर होता है। ये जो बीजाणुधानी होती है वो 15 से 26 केंद्रक युक्त अंडाकार पतली भित्तियुक्त काचाभ संरचना होती है और बीजाणुधानी के शीर्ष पर एक पेपिला उपस्थित होता है जो पट, अ, जब मैच्योर हो जाती है बीजाणुधानी तो पट निर्माण के द्वारा, अ, बीजाणुधानी है जो शेष कवक जाल से अलग हो जाती है। अब बीजाणुधानी बनने के बाद में बीजाणुधानी का प्रकीर्णन कैसे होता है और उसका अंकुरण कैसे होता है, यानी कि dispersal of, uh, sporangium and germination of sporangium. तो जनरली जो बीजाणुधानी का प्रकीर्णन है वो वायु या वर्षा के द्वारा होता है या फिर अन्य कोई माध्यम के द्वारा हो सकता है। फिर इसका जो अंकुरण होता है, अगर उसको उपयुक्त परपोषी और अनुकूल अवस्था होने पर बीजाणुधानी का अंकुरण या तो प्रत्यक्ष रूप से होगा या अप्रत्यक्ष रूप से होगा। प्रत्यक्ष रूप से ये कोनिडियम का निर्माण करती हैं और अप्रत्यक्ष रूप से ये चल बीजाणु का निर्माण करती है या चल बीजाणु के रूप में जर्मिनेट होती हैं। तो अपन पढ़ेंगे बीजाणुधानी का अप्रत्यक्ष अंकुरण या इनडायरेक्ट जर्मिनेशन ऑफ, अ, स्पोरेंजियम। तो बीजाणुधानी का अप्रत्यक्ष अंकुरण है जो आर्द्र वातावरण की उपस्थिति में बीजाणुधानी चल बीजाणुधानी के समान व्यवहार करने लगती हैं और इसमें चल बीजाणु या जू स्पोर्स का फॉर्मेशन होता है। जो चल बीजाणुधानी होती हैं उसका जो जीवद्रव्यक होता है वो 15 से 20 एक केंद्रकीय संतति जीवखंडीय, अ, जीवद्रव्य खंडों में रूपांतरित हो जाता है और ये जीवद्रव्य खंडे जो रूपांतरित होकर द्विकशाभिक चल बीजाणु बनाते हैं या बाइफ्लैजिलेटेड जू स्पोर का निर्माण करते हैं। और जो चल बीजाणु के ऊपर जो कशाभिकाएँ लगी होती है वो पार्श्व स्थिति में होती हैं और जो दो कशाभिकाएँ होती हैं उनमें से एक कशाभिका प्रति प्रकार की होती है तो दूसरी है जो कुर्च, यानी कि वी प्लेस और टिनसेल दोनों प्रकार की फ्लेजिला है जो जू स्पोर पर प्रेजेंट रहती हैं। अब अपन पढ़ते हैं चल बीजाणु का विमोचन कैसे होता है। तो चल बीजाणु का विमोचन चल बीजाणु दानी के पेपिला भाग में बने छिद्र द्वारा पुटिका के रूप में होता है, यानी कि जो चल बीजाणु दानी होती है उसके शीर्ष भाग पर पेपिला प्रेजेंट होता है, वहाँ पर एक पोर बन जाता है और उस पोर के द्वारा पूरी की पूरी पुटिका है जो चल बीजाणु दानी से बाहर निकल जाती है और इस पुटिका या वेसिकल्स के अंदर पाँच से लेकर दस चल बीजाणु या जू स्पोर सिचुएटेड रहते हैं। जब पुटिका फट जाती है तो चल बीजाणु समूहगत रूप में विमुक्त होते हैं, यानी कि सभी चल बीजाणु एक साथ समूह में या ग्रुप में जो मुक्त हो जाते हैं। और मुक्त चल बीजाणु क्या करते हैं, कुछ समय तक जल के अंदर तैरते रहते हैं, फिर ये है जो रेस्टिंग स्टेज में चले जाते हैं और उसके बाद उनकी फ्लेजिलाएँ गायब हो जाती हैं। और अदर देन चल बीजाणु क्या करता है, अपने चारों ओर पतली भित्ति स्रावित कर लेता है। अब इस संरचना को अपन सिस्टोफोर कहते हैं। जब फेवरेबल कंडीशन आती हैं तो जो चल बीजाणु होते हैं वो अंकुरित होकर जनन नलिका बनाते हैं और जनन नलिका द्वारा क्या करते हैं, ये नए माइसीलियम का निर्माण करते हैं। और ये नया माइसीलियम है जो नए नवोद्भिद या न्यू सीडलिंग को इन्फेक्टेड या संक्रमित करता है और ये इस प्रकार का संक्रमण है जो भूमिजात या सॉइल बॉर्न होता है। आपके सामने जो आपके सामने जो डायग्राम दे रखा है वो अलैंगिक जनन को शो कर रहा है। तो अलैंगिक जनन के दौरान किस प्रकार है जो एक फंगस है जो प्लांट को इन्फेक्ट करके उसके अंदर माइसीलियम का फॉर्मेशन करती हैं और फिर इसके अंदर कोनिडियम या जूस्पोर का निर्माण कैसे होता है, तो इस पूरी साइकिल दे रखी है। इस साइकिल को अपन शुरुआत समझते हैं। तो शुरुआत करते हैं। ये जो ए डायग्राम दे रखा है, ये ए डायग्राम है जो इन्फेक्टेड प्लांट का दे रखा है और इसके अंदर जो स्टेम का जो पार्ट होता है वो डिजीज बेस्ड बेसल रीजन यानी कि आधारी भाग में जो ये इन्फेक्शन होता है। और ये जो फंगस क्या करता है, सेल्स के बीच में यानी कि इंटरसेलुलर माइसीलियम का फॉर्मेशन कर देता है स्टेम के कॉर्टेक्स के अंदर। फिर ये जो माइसीलियम होता है इसके अंदर एक उदर फिलामेंट या उदर कवक तंतु बनता है और इस उदर कवक तंतु को अपन या तो जूस्पोरेंजियोफोर या कोनिडियम दर कहते हैं। अगर ड्राई कंडीशन हो गई तो इस माइसीलियम से कोनिडियोफोर का निर्माण होता है और कोनिडियोफोर के ऊपर है जो कोनिडिया का फॉर्मेशन यानी कि कोनिडियम का फॉर्मेशन होता है। और इस कोनिडियम के अंदर न्यूक्लियस बहुत होते हैं लेकिन इन न्यूक्लियस का डिवीजन नहीं होता है। तो ये कोनिडियम है जो डायरेक्टली क्या करते हैं, जर्मिनेट होकर जर्म ट्यूब बनाते हैं और जर्म ट्यूब के थ्रू न्यू माइसीलियम का फॉर्मेशन करते हैं। और ये जो न्यू माइसीलियम है वापस क्या करता है, नए प्लांट को इन्फेक्ट कर देता है। अब अगर ह्यूमिड कंडीशन है या आर्द्र कंडीशन है तो क्या बनाएगा ये? स्पोरेंजियोफोर या चल बीजाणुधानी दर बनाएगा या बीजाणुधानी दर बनाएगा। और इस बीजाणुधानी का जो शीर्ष भाग होता है वो फूला हुआ होता है। ये वाला जो पार्ट है, अपर वाला पार्ट, ये जो फूला हुआ है और ये जो पूरा का पूरा नीचे वाला पार्ट है इसको बोलते हैं स्पोरेंजियोफोर। तो स्पोरेंजियोफोर का जो शीर्ष भाग, फूला हुआ भाग होता है वो स्पोरेंजियम कहलाता है और इस स्पोरेंजियम में लगभग 15 से 20 न्यूक्लियस प्रेजेंट होते हैं। फिर जब ये मैच्योर हो जाता है स्पोरेंजियम तो यहाँ पर एक सेप्टा का फॉर्मेशन होता है या पट का निर्माण होता है और ये पट द्वारा शेष कवक जाल से अलग हो जाता है। फिर जो इस जू स्पोरेंजियम का जो जीवद्रव्य होता है वो छोटे-छोटे खंडों में डिवाइड होता है और 15 से 20 एक अंदर के जीवद्रव्य खंड इसके अंदर बनते हैं। और इस बीजाणुधानी या चल बीजाणुधानी के शीर्ष पर एक उभार बनता है जिसे पेपिला कहते हैं और पेपिला के द्वारा है जो ये चल बीजाणु होते हैं वो पुटिका के साथ में रिलीज हो जाते हैं। तो यहाँ पर जो पेपिला के ऊपर पोर बना और पोर के थ्रू ये जो वेसिकल्स के अंदर जो चल बीजाणु होते हैं वो रिलीज हो जाते हैं और पुटिका युक्त जो चल बीजाणु है वो चल बीजाणुधानी से मुक्त हो जाते हैं। अब जब पुटिका है जो या वेसिकल्स है जो फट जाती हैं तो चल बीजाणु मुक्त हो जाते हैं। तो ये आगे वाला एच डायग्राम, आई डायग्राम है जो यंग स्पोरेंजियम को शो करता हुआ है और चारों तरफ इनके जो पुटिका होती हैं। अब जब ये पुटिका ब्रेक डाउन हो जाती हैं, टूट जाती हैं, तो ये जो स्पोर है जो रिलीज हो जाते हैं और अब जो स्पोर है जो किडनी शेप्ड और बाइफ्लेजिलेटेड होता है। फिर ये जू स्पोर क्या करता है अपने चारों ओर, यानी कि जब रेस्टिंग स्टेज में होता है तो इसकी फ्लेजिला है जो गायब हो जाती है और ये अपने चारों ओर एक पतली भित्ति स्रावित कर लेता है, जिसको के जो डायग्राम है उसको सिस्टोपोर कहते हैं। अब ये सिस्टोपोर क्या करेगा, जर्मिनेट होगा और जर्मिनेट होकर क्या बनाएगा, जर्म ट्यूब बनाएगा और जर्म ट्यूब बनाकर क्या करेगा, नए माइसीलियम, यानी कि एल है जो एल डायग्राम है जो जर्म ट्यूब को शो कर रहा है और एम डायग्राम है जो जर्म ट्यूब से नए माइसीलियम का फॉर्मेशन हो रहा है उसको शो कर रहा है। और फिर ये जो नया माइसीलियम वापस क्या करेगा, नए सीडलिंग को इन्फेक्ट करेगा। इस तरह से Pythium के अंदर Asexual Reproduction होता है। तो Asexual Reproduction I hope clearly समझ में आ गया होगा आ, कि Asexual Reproduction में इनडायरेक्टली तो किसका फॉर्मेशन होता है, कोनिडियम का फॉर्मेशन होता है और डायरेक्टली है जो, सॉरी इनडायरेक्टली है जो चल बीजाणुधानी का फॉर्मेशन होता है और डायरेक्टली है जो कोनिडियम या कोनिडियम दर का फॉर्मेशन होता है। नेक्स्ट पढ़ते हैं अपन नेक्स्ट पढ़ते हैं अपन बीजाणुधानी का प्रत्यक्ष अंकुरण। तो जो बीजाणुधानी का प्रत्येक प्रत्यक्ष अंकुरण या डायरेक्ट जर्मिनेशन ऑफ स्पोरेंजियम, तो ये जो प्रत्यक्ष अंकुरण है वो शुष्क परिस्थिति में या ड्राई कंडीशन में होता है। ड्राई कंडीशन में जो माइसीलियम होता है वो क्या करता है, जो चल बीजाणुधानी बनती हैं वो एक कोनिडियम की तरह बिहेवियर करने लगती हैं और इस कोनिडियम का निर्माण है जो कोनिडियम दर या कोनिडियम दानी दर या कोनिडियम यानी कि कोनिडियम दर बोलते हैं, उसके ऊपर कोनिडियम का फॉर्मेशन होता है। अब ये कोनिडियम क्या करता है, इसके ऊपर कोनिडिया का फॉर्मेशन होता है और ये कवक सूत्र से अलग होकर सीधे ही अंकुरित होकर क्या करती है, नया माइसीलियम बनाती हैं। इसमें चल बीजाणु का निर्माण नहीं होता है। इसके अलावा इसके अंदर जो जीवद्रव्य होता है उसका भी ब्रेकडाउन नहीं होता है। तो Pythium के अंदर जो Asexual Reproduction होता है वो चल बीजाणु के द्वारा भी होता है और कोनिडियम के द्वारा भी होता है। कोनिडियम के द्वारा कब होगा, जब कंडीशन कैसी होगी, आर्द्र कंडीशन होगी, सॉरी शुष्क कंडीशन होगी तो कोनिडियम का फॉर्मेशन होगा और कोनिडियम है जो क्या करता है, डायरेक्टली जर्मिनेट होकर क्या बनाएगा, जर्म ट्यूब। जबकि आर्द्र कंडीशन होगी तो जो ये च, जो माइसीलियम है वो चल बीजाणुधानी का निर्माण करता है और ये चल बीजाणुधानी है जो किस पर सिचुएटेड रहती है, चल बीजाणुधानी दर पर। फिर क्या होता है, चल बीजाणु के ऊपर एक पेपिला बनता है और इसके अलावा जो चल बीजाणुधानी होती हैं उसके अंदर सेप्टा बनेगा। तो सेप्टा के द्वारा ये क्या करता है, अपने शेष कवक जाल या जो बचा हुआ जो माइसीलियम होता है उससे सेपरेट हो जाती हैं। फिर जो जो बीजाणुधानी होती है या चल बीजाणुधानी होती है उसका जो जीवद्रव्य होता है वो पंद्रह से बीस एक केंद्र के जीवद्रव्य खंडों में बढ़ जाता है और ये एक केंद्र के जीवद्रव्य खंड है जो क्या करते हैं, रूपांतरित होकर चल बीजाणुओं का निर्माण करते हैं। और ये चल बीजाणु वेसिकल्स के अंदर सिचुएटेड रहते हैं, पेपिला के ऊपर पोर बनता है और पेपिला के द्वारा वेसिकल्स पूरी की पूरी बाहर निकल जाती हैं। और ये जब वेसिकल्स या पुट्टिका फटती हैं तो चल बीजाणु है जो वाटर के अंदर कुछ समय के लिए तैरते हैं, फिर रेस्टिंग स्टेज में आ जाते हैं और फिर अपने चारों ओर मोटी, फिर फ्लैजिला लॉस्ट हो जाती हैं और फिर अपने चारों ओर मोटी भित्ति बनाकर क्या करते हैं, सॉरी पतली भित्ति बनाकर सिस्टोफोर का फॉर्मेशन कर लेते हैं और सिस्टोफोर जर्मिनेट होकर जर्म ट्यूब और जर्म ट्यूब से नए माइसीलियम का फॉर्मेशन होता है। तो इस, आ, इस वीडियो के अंदर अपन ने Pythium के अंदर Asexual Reproduction के बारे में पढ़ा था, जो Pythium के अंदर कोनिडियम और चल स्पोर के द्वारा या जू स्पोर के द्वारा होता है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर अपन पढ़ेंगे Pythium के अंदर लैंगिक जनन।